नमस्कार मैं ड्र जी के चंद्रो असिस्टेंट प्रफेसर अब बॉतनी कल्यांट पीजी का लेट मिलाई नगर मैं टॉपिक इस मोनो कार्ट फेंब्लीज पार्ट बी इपी गायनी इसके इंतर गत इपी गायनी सिरीज बे आने वाले सेलेक्टेट फेमिली का वर्णन हम देखेंगे इपिगाईनी में पेरियंत पार्शली पेटुलाइड होता है और ओवरी इंफिरियर होती है इसके अंतर के जो फेमिलीज हैं पहले सिटिमीनी जिसे मिस्वेसी के भी कहा जाता है इनमें ज्यादातर हर्ब वित फाल्ज स्टेम और ट्री पलांट पाये जाते हैं ब्रैक्ट पेटलोइड होता है फ्लावर यूनि सेकशल होते हैं और जैगोमर्फी ट्रैमेरस फ्लावर पाये जाते हैं सेकेंड फैमिली जो है जिंजी बरेशी जिसमें की अरमेटिक ऑईल पाया जाता है परियन्थ कैलिक्स और करोला में डिफरिशेट होता है इस्टेमन सिंगल लार्ज एंड पेटलाइड होता है कि इसरी फैंम्ली के घनेसी जिसमें की यह पेरनेट होते हैं राइजोन के दूरूं बियुद हाफ टेłę इल स्टेमन इनमें पायाता है और और वोरी वाटी होती है कि नेक्स फैंमली है इरिदेशी जिसमें यह पेरनेट होते हैं कौर्म के दवारा, फ्लावर, बाइसेक्शॅल, एंड ट्राइमेरस होते हैं, इस्टिग्मा, पैटलाइड होते हैं, नेक्स्ट फैमिली है, एमेरलेडीसी, जिसमें की एक्चिर और जैगॉमारफिक फ्लावर होते हैं, साथ ही ओवरी जो है इनमें इंफिरियर होती है कि फ्लावर कि बाइसेक्श्वल होते हैं अब हम सब सब पहले बात करते हैं फैमली सिटेमिनी की जिसे म्यूसेसी या बनाना कुल भी कहा जाता है जैसे म्यूसा प्राडिस का बनाना प्लांट साथ ही इनमें कुछ वुडी प्लांट्स भी पाए जाते हैं रवेनेला रूट एडवन्टिटियस रूट्स इनमें होती है जोकी राइजोम से राइज होती है स्टेम परनेटिंग राइजोम के फार्म में होती है फ्रम विच मैनी नेकट लीव्स प्रिंग और राइज होती है स्टेम लीव सीथ जो है वो एक दूसरे से रोल होकर आभासी तौर पर स्टेम का फॉर्मिशन करती है लीव्स जो है सिंपल लार्ज ओवल सीथ इनका लॉंग होता है ब्राइज होती है ब्लेड ओबलांग होती है यंग लिव जो है वो कन्वोलूटली रोल्ड होती है और इनमें पैरलल वेनेशन पाया जाता है इनक्रोशन्स सिंपल और कंपाउंड इस्पाइक पैनिकल और स्पैडेक्स के फॉर्म में होता है फ्लावर लार्ज, ब्रेक्टियेट, यूनी और बाइसेक्शन, इनमोनुशियस, मेल अपर साइड में और फिमेल लोवर पार्ट में पाया जाते हैं जाइगोमार्फिक, इपिगाइनस, और ट्राइमिरस फ्लावर इनमें पाया जाते हैं पेरियंत, जनरली शिक्स होते हैं, जोकि दो रो में विवस्तित होते हैं, पेटलाइड होते हैं, इनका आकार अनिक्वाल होता है इन मिशा, फाइब फ्यूज तो फॉर्म टूबलर स्ट्रक्शर, और वन पोस्टिरियर फ्री, और बोटलाइग इनमें से पाँच जो है, आपस में फ्यूज होते हैं, जबकि पाँचवा छेटवा पोस्टिरियर साइड का जो है, वो बोटलाइग स्ट्रक्शर में पाया जाता है इस्टेमन शिक्स होते हैं और सभी छे इस्टेमन रवनेला में फर्टाइल होते हैं, जबकि मुशा में छे में से फाइफ जो हैं, वो फर्टाइल होते हैं, और एक इस्ट्राइल होता है, जो कि पोस्टिरियर साइड का होता है फिलामेंट फिले फाम होते हैं, डाइथीकस इंटोज और लिनीयर फाम होते हैं। कार्पल थ्री होते हैं, सिनकार्पस, इनफीरीर ट्राइवलोकिलर विफ छैग्जाइल ग्लेसंटेशन. 1 बेशन इन हेलिकोनिय की पॉते हैं, रवेनेला में और साइजोकार्पिक फ्रूट जो है वो हेलिकोनिया में पाया जाता है इनकी कुछ इंपोर्टेंट प्लांट जैसे रवेनेला, मेडागास करेंसिस जिसे ट्रवलर ठी के नाम से भी जाना जाता है जिसमें लेवलम कहते हैं इस्ट्रलिट्जिया जिसे बर्डव पैरडाइस के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इन में जो पेरियंथ है वो फ्लाइंग बर्ड्स की तरह दिखाई देता है उदरण की तौर पर यहांपर मुऊसा स्पीसिस की बात करेंगे जिसमें फ्लावर जो हैं ब्रेक्टियट्स जाइगोमार्फिक बाइसेक्शवल पेरियंथ प्लावर फट्स के लेकिन ये 6 में से 5 जो है आपस में जुड़े रहते हैं और एक सेपरेट होता है तो 5 प्लस 1 एंडरोशम अगें 5 प्लस 1 1 इस्ट्राइल एंड 5 फाटाइल एंड गाइनोशियम ट्राइकरप्लरी सिनकारपस इंफिरियर पोजिशन नेक्स्ट फैंबली है जिंजीबरेशी जिंजर फैंबली के नाम से जाना जाता है जिंजीबर इस्पिसिस इनमें पाई जाती है रूट एडवेंटिटियस इस्टेम राइजोम के फार्म में होता है जो कि होरिजन्टल होता है रियरली एरियल इस्टेम इनमें देखा गया है इस्टेम इनमें करकुमा की केस में इस्टेम लगवग अपसेंट होता है या बहुत ही छोटा होता है लीब जो है सिंपल होती है एक इस्टेम लेट होती है लीब बेस सिथिंग होता है करकुमा में लिकुलेट स्पाइरल इन कॉस्टस इलिप्टिकल और लीनियर पैरलल वेनेशन और एपेक्स इनका एक्यूट होता है इन्फोसेंस जो है टर्मिनल स्पाइक और रेसिम और पैनिकल के फॉर्म में पाया जाता है फ्लावर ब्रेक्टियट बाइसेक्श्वल जाइकोमार्फिक इपिगाइनस कैलिक्स और करोला डिस्टिंक्ट होते हैं लार्ज एरोमेटिक एक्शेप्रिन कॉस्टस, मोनो कॉस्टस, डाइमेरो कॉस्टस और टेफिनो कॉस्टस कैलिक्स थ्री फ्यूज होते हैं, ट्यूबलर होते हैं या स्पेत लाइक होते हैं ग्लेबबा में यह ट्यूब जो है वह सौट होती है या छोटी होती है और से पल जो है एंटिरियर साइड होता है करोला थ्री फ्री और युनाइटेड यह भी ट्यूबलर होते हैं ट्यूब लॉंग होती है हुआ कि बीड्रेग ग्लेड यह ब्ाइट के लोब एंट्यूबल का बढेंगो अड्यूबल इभी पेटलास होते हैं, एंटी सेपलास होते हैं, अधर तो इस्ट्राइल and are fused to form पेटलाइट लेबलम, और जो इस्ट्राइल इस्टेमन है, वो fused होकर लेबलम का फार्मेशन करते हैं, विच वे बी टू और थी लोग्ट, अँटीर वन अघुछ रूटर वन इस रूट से उपसैंट, आउटर वल का लिए दिच वेशन हमेशा। is absent होता है the other two maybe absent or present as in form of leafy stem nodes in case of Gee-Zeever in Gee-Zeever to Enther lobe joined by long spurred connective above the tip roskia the connective has two basal spurs carpel teen hoorti hai syncarpus inferior trilocular with exile placentation Curcuma, Hadassium, Ammum, etc., Unilacular with Parietal in Gleba, BILACULAR with Parietal in Monocostus, and unilocular basal in haplocloma, style 1, stigma 3-load and fruit loculicidal capsule के फॉर्म में पाये जाता है. यहाँ पर जिंजीवर का हमने एक्जाम्पल लिया है, जिन में flowers जो है, वो बैक्टियेट होते हैं, जीओमर्फिक, बिसेक्टियन, कलीक्स 3, करूला 3, स्टेमन 6, आप दो 6, अली वन पॉस्टियर फर्टाइल, आप कार्पिल 3, सिन कार्पास, इनफिरियर फोसिशन. नेक्स्ट फैमिली कैनेसी जिसे कैना फैमिली के नाम से भी जाना जाता है mostly perennial and large herb इन में पाए जाते हैं root adventitious होती है stem rhizome और tuber के form में होता है subterranean और underground condition में ये पाए जाते हैं leaves simple, colline, large, alternate, oblong, elliptical होती है distinct in sheath, pitule and blade, leaves with pulvinus like swelling infrosales जो है racine और pinnacle के form में होता है flower bractriate होते हैं large, bisexual, zygomorphic, epigynous, perient 6 into 1, 3 plus 3, partially differentiated into calyx and corolla outer sapploid or inner petalite form में होता है और ये base पर आपस में जुड़े होते हैं stemon 6 highly modified होते हैं सब reduced sometime reduced to 4, diplo stemon condition यहां पर देखने को मिलती है only posterior one of inner one is fertile and outer two coned to form petaloid stemonod जिसे लेबलम कहा जाता है and inner one, anterior one is suppressed while two lateral anterior lobe becoming petaloid carpel जो है वो तीन होती है और वाटी होती है syncarpus, inferior, trilocular with exile placentation style, flattened and petaloid stigma 1 and represented by stigmatic line fruit जो है capsule के form में होता है जिनमें की calyx persistent type का होता है morphology of flower की एदे हम बात करें तो the flower जो है asymmetrical होता है the sepal and petal are unequal the petal is colored the lebulum is rolled at the apex and is made up of a connection of two lateral stamens of the inner wall the fertile stamen bearing half anther at its tip represent the median posterior third number here as an example cana species के हम बात करते है flower bracteate variant 6 3 plus 3 2 7 6 6 out of only one posterior half fertile carpel 3 inferior and syncarpus cardation iridesi family जिसे iris family भी कहा जाता है mostly perennial herb by corb or bulb costus crocus और rhizome आईरिश प्लांट जो है इसके पोज होते हैं root adventitious stem, corn और bulb-like और rhizome फर्म में solitary or several leaves, radical, colline, simple, x-stipulate, crowded at the base of stem, leaf-based seething, iso-bilateral with parallel venation infusions जो है, small sign in iris, the flowering axis end in a flower which open first and has small lateral scyme, each, invested by speck प्लावर, bracteate, bisexual, trimeras, epigynos, actinomorphic होते हैं आईरिस और crocus में जबकि gladiolus में यह जाइगो मार्फिक होते हैं और emerging from spath variant 6 in tubal, fuse tubular in iris और कभी-कभी यह adherent to ovary, ovary से भी attached होते हैं stem, 3, free or united epiphyllus teples से जुड़े हुए and inner 3 stem जो है, suppressed होते हैं carpel 3, fuse, inferior, trilocular with exile or unilocular with periton placentation style single, stigma 3 petaloid in iris of fruit जो है, वो capsule form में होता है important plants के अधि हम बात करें तो crocus sativa, saffron जिसे केसर भी कहा जाता है जो इसके dried stigma से derived किया जाता है iris gorgeous flower के लिए famous है इसके अलावा bellemakinda जो है, वो decorative ornamental plant है example के तोर पर iris species का हम यहां पर जिक्र कर रहे हैं इसमें flower जो है, वो सकतिक का, बात्र में आत्र डाप्रत्र कर्णा, जाथिशैन के ए्टरोपोर लिएमन के लिए प्राटी मिएमना, बात्र पर डीपूर थैन रहे हैं इसम में पर जैंके त रहेा हैं स्टेमिनोड और अपसेंट कार्पिल थ्री इंफिरियर एंड सिनकर्पस कंडिशन नेक्स्ट फेमली एमेरलेडेशी जिसे नॉर्शियस फेमली भी कहा जाता है या नॉर्शिसस फेमली भी कहा जाता है सब्सक्राइब हैं अगे एंगेऩ मेंद सिम्पल एक्स और शिचिक भी कहा है इसके अलाबा फ्लैसी और पर्सिस्टेंट होती हैं फाइब्रस फैक्स कोटेट विद मल्टी कॉस्टेट परलल वेनेशन इन्फोसेंस जो हैं फ्लावर बिकम बॉर्न ओन लीफलेस स्कैप आइधर सिंगल और साइम और अम्बिक और प्रोटेक्टेट वाइ लाज ब्रैक्ट इस पर के लिया में और इपिगाईनस होती है परियेंट जोें वह वह होते हैं जो कि दो गरल में होते हैं हुड़े हुए होते आप छूटैंवर ये फ्री होते हैं नार्सिससमें नार्सिसस में और यूकेरिस में नार्सिसस और यूकेरिस में करोला ट्यूब और लिम्ब एक क्राउन की तरह कारे करते हैं इस्टेमन शिक्स लेकिन इनकी संख्या गैथिलिस में 12 से 18 तक होती हैं फ्री होते हैं इपी फिल्लास होते हैं डाइथिकस इंट्रोज और एक्स्ट्रोज फिलामेंट डिस्टिंक्ट और कोनेट बेसली बाई स्टेमनल ट्यूब कार्पेल 3 फ्यूज इंफिरियर ट्राइलाकिलर लेकिन कोलो इस्टेमा में ये यूनिलाकिलर होते हैं एक्जाइल प्लेसिंटेशन इस्टाइल सेलिंडर स्टिग्मा सिंपल और ट्राइफिड फ्रूट जो है इनमें कैप्सूल और बेरी के फॉर्म में होता है उधारन के तौर पर यहां पर हम नार्सिसस इस्पिसिस के हम बात करते हैं जिनमें की फ्लावर जो है वो स्ट्री स्ट्रेमन सिक्स जोकी इपिफिल्लस होते हैं कार्पेल थ्री इंफिरियर एंड ट्राइल अकिलर कंडिशन फ्यूस कंडिशन में यहीं की सिन कार्पस कंडिशन में दिखाई जेते हैं जु हत्त हैं धिक दू ह्त्क कि एा हुआ के λगाईट